अब अपना थोड़ा सा हिसाब किताब मैंने कह रहा हूं यह नियूज है मैं इस नियूज आपको बता रहा हूं कि आप सोचो मैं आपको कह रहा हूं प्रॉफिट बोक करना खरीदना मैं तो आपको नियूज बता रहा हूं क्योंकि वाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा भी कि मैं नीद खो रहा हूं अपनी पर यह जादा दिन तक कि मैं इस तरीके से नहीं जागा करूंगा मुझे भी पता है आपको भी पता है क्योंकि जो चीज मैं अपने में रमा रहा हूं अभी अभी टार्गेट देने वाले जब स्टॉप लॉस देते हैं तो फिर उनकी अफ़ा वसूली करने का समय आ गया है एक नियूज निकल कर आई है वित वर्ष दोजार तेज्टो और इसके अंदर एक नाम है आई आर एफसी तो यह इस तरीके के नाम को एक बड़े पेपर में आ जाए बड़े चीजों के साथ नियूज में आ जाए तो इसके ओपर जो भी एनलाइस मैं करता हूँ आपके लिए अपने लिए अपने सुपचिंतक के लिए अपने रिस्तिधारों के लिए अपने दोस्तों के लिए तो उसके अंदर एक सच्चाए वाली चीजों के अनुसार वो चीज करता हूँ यह नि नमस्कार मैं सुआगत करता हूँ आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है सारतक बजार से आज बात करेंगे सरसुजलोन अनर्जी की बात करेंगे इन्फी भीम इवन्यूस की बात करेंगे कि सरकारी में जो इतनी तेजी आ रही है इसके उपर जो एक news निकल कर आ रहे है उसके अंदर भी बात करेंगे बात करेंगे IRFC की और बात करेंगे सर एक share की जो लगातार 11.70 से IPO के बाद तेजी के संकेतों में था और काफी लोगों ने कहा कि सर इसके उपर वीडियो बनाओ कल मैंने इसके उपर वीडियो बनाई और लिखा था कि IRDA का इरादा क्या है यानि कि IREDA का इरादा क्या है तो आज आपको उसके अंदर lower circuit देखने को मिले जो भी analyze मैं करता हूँ आपके लिए अपने लिए अपने सुपचिंतक के लिए अपने रिस्तिधारों के लिए अपने दोस्तों के लिए तो उसके अंदर एक सच्चाए वाली चीजों के अनुसार वो चीज करता हूँ यह नहीं करता कि मैं ऐसी बस अनलाइस कर लिए और मैं आपको बता रहा हूं कि बाइब़े रढ़ कर सकता है NGC एक कर सकता है IRF CA कर सकता है यह सारी चीज़े एक अनुषार होती है अनलाइस के और उस एनलाइस का समय जो मुझे मिलता है रात के 11 बजे के बाद मिलता है यानि कि 12, 1, 2, 3, कभी-कभी 4 बज जाते हैं रात के और काफी लोग मुझे कहते हैं सर आपकी तबियत खराब हो जाएगी जो मेरे सुपचिन तक है वो कहते हैं सर जादा ना जागा करो देखो सर कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा अभी मैं नीद खो रहा हूँ अपनी पर यह जादा दिन तक के मैं इस तरीके से नहीं जागा करूँगा मुझे भी पता है आपको भी पता है क्योंकि जो चीज मैं अपने में रमा रहा हूँ अभी वो एक एनलाइस करने का एक अध्यन है जो एक आंत की चीजों के साथ होता है आगे जाकर इस लाइन को शेर मार्केट को फुल ठैम भी दिया जाएगा और उस चीज के लिए फिर पहले वाले काम में थोड़ी सी कमी या फिर उसके अंदर अलग तरीके से कुछ वर्क करके फिर इस लाइन के अंदर एनलाइस करने के तरीकों में चेंज लाया जाएगा और समय इसके लिए निकाला जाएगा है ना और वो हो सकता है इसलिए भी क्योंकि अभी मैं घर पे काम करने वाला केला हूं और मेरा भाई आपको पता आर्मी में सायद वो अब अपना अलिटरार्मेंट जो है उसको लेना है वो अगले साल अगस्तिया जुलाई में उनका वापसी आने का होगा तो फिर दो जिने घर पे आ जाएंगे तो अधिकतर घर के कामों में उनका भी हिस्सा रहेगा तो उसके बाद मुझे फिर पूर्टिया टैम मिलेगा इसलिए जो आज मैं जाग रहा हूं ये आने वाले दिनों के लिए हमारे लिए संपूर्ण अच्छा हो सकता है और कही न कहीं हमें डेली के जो प्रॉफिट भी आ रहे हैं वो मैं आपको क्या बता हूं आई रहे हैं और उसके अंदर भी कुछ लोग कहते हैं, सर सोट में बताओ, सबसे पहले मैं आपको इस चीज बताओं कि मार्किट को अगर सोट में आपको जानना है, तो फिर आपको ऐसे चैनल पर कभी नहीं आने चाहिए, जो आपको काम के बारे में विस्तार के तोर पर बता रहा है, क्य को अगर आपने भाप लिया, मैंने पहले भी बताया था है कि टार्गेट देने वाले जब स्टॉप लोस देते हैं, तो फिर उनकी ऐनलाइस कि चीज की है, यह आप खुछ समझो अज़र, अगर नीचे गया तो उसका स्टॉप लोस हिट हो गया, उसने पहले का कि स्टॉप तो काफी लोग नुकसान ठालेंगे, सर मैं आपको बता दूँ, तो वो चीज मैं नहीं करता, इसलिए काफी लोग कहते हैं, सौट पर वीडियो बनाओ, काफी नहीं कुछ कहते हैं, और मैं कहता हूँ कि जिसके पास समय नहीं है, वो निकल जाए भाई, मत देखे अगर वी थी, वो ज्यादा से ज्यादा कोईले पे नहीर भरती, क्या चीज है, उसके अंदर से आपको कुछ चीजे खोजनी पड़ती है, फिर एगड़ा के उपर जो वीडियो बनाई थी, उसके अंदर भी आपको चीजे खोजनी पड़ती है, तो सारी चीजे तो आपको अभी लास तो ये भी आपको समझ कर चलना पड़ेगा आज एचा एफसीयल काफी दिनों बाद चला और मेरे पास तो एक मेसिज लगाता रहाता है सर ये एचा एफसीयल बढ़ता क्यों नहीं बढ़ता क्यों नहीं देखो सर इसकी परती के लिए आमने जान रखी है न तो उसे समझो बस इस चीज के माद्य में जाचने पड़ते हैं वो चीजों को हमें समझना पड़ता है तो एक बैस्ट सेर है जो सरकार की क्रेंट नीतियों के साथ भी काम कर रहा है उनको भी आपको समझ कर चलना पड़ेगा तो आज तो वैसे ही काफी शेरों में जो रोनके बारे थी वो एक तरह से इसारा दे रहा ही थी वह एक कुछ प्रॉफिट भूक होना है आज आज काफी लोगों ने प्रॉफिट भूक क्या है बड़े बड़े लोगों क्या काफी शेर उपर बागे उसके बाद फिर धलके शेर नीचे भी आया है दो तरह एक निएज निकल कर आई है कि काफ सरकारी शेइरों के ऊपर एक वर्दान सा मार्किट्म ने दे दिया। और सारे के सारे शेइर तबतोत Youtube के संकेतों के साल इस साल मिले हैं। क्या जो ये इतनी तेजी में हरे रंग में जो शेयर भागे सरकारी जो रेलवे बैंक है हैना वाले शेर जितने भी गवर्मेंट से रहें वह अधिकतर भागे क्या आगे भी तेजी रह सकते हैं बड़े बड़े जो विसलेशक हो रहे हैं अपनी रिपोर्ट दे रहे हैं अब वह कह रहे हैं कि इन तेजी ने इनका मुल्यांकन बड़ा बारी कर दिया है बड़ा उपर कर दिया है कि मुल्यांकन उसे भी ज्यादा यह चीज़े हो रही है यानि कि एक चीज की वैलू अगर पचास है तो वह सो पर पहुचा हुआ है यह चीज़ों को आपको समझ नहीं यह सारे दे दिये गए हैं और यह सारे आ रहे हैं गवर्मेंट कंपनियों में देखो सर रेलवे में अगर विकास होगा तो आपको उसमें IRFC, RVNL, टीडागर में आपको पहले कितना अच्छा शेर बताया था जो 500 रुपे करीब से आज आज आपको 1000 से उपर मिल रहा है तो वह जितने भी रेलवे के शेर, बैंक के शेर हैं यह अपनी अभिलासा को और अगे तक चमकाएंगे यह तो आपको समझे चलना पड़ेगा यह तो अगर गिरावट भी होंगी तो दो चार मेने की हो सकती हैं पर जब यह सरकार दुबारे से अगर रिपीट होई तो फिर यही चीज आपको कहीं गुना मिलेगी यह बाते मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंक इस तरीके के नाम को एक बड़े पेपर में आ जाए बड़े चीजों के साथ न्यूज में आ जाएं तो सकता है उसके अंदर आगे प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है क्योंकि जो न्यूज पढ़ने वाले भापने वाले होते हैं रिपोर्ट के चकर पढ़े रहते हैं तो य सरकारी कंपणियों में इतनी तेजी के बारे में पहसे के बारे में हो चुका है काफी हो जूज है सरभ अपना थोड़ा साह हुआ इस अहीं किताब मैं नहीं क्यों करना लोhmen है 캌 एक हैडलाइन है कि सरकारी कमपनियों में इतनी तेजी के बाद क्या अब भार निकलने का वक्त आ गया है और सारी रूप रेका उस न्यूज की मैंने आपको समझा दिया जो इन चीजों को समझेगा वो अपने आप बेड़ा पार अपना कर सकता है यह मैं आपको बता दू इन विस्तार एकाम का वो आगे बढ़ने का है या नहीं है तो काई विसेशता है इस कंपनी की जो मुझे देखने को मिली थी मैंने आपको पहले का था कि डिजिटल बुक्तान हो गया अपने टैम का यह गेटवे बुक्तान गेटवे कंपनी है सिसी वेन्नू इसका एक इसने अमिरात की तरफ यानि कि संयुक्त अमिरात की तरफ इसने अपनी अविलासा को अपने परिचलन को अच्छे की तरफ बढ़ाया है तो यह कंपनी बड़े फोकस में आ रही है कंपनी प्रॉफिट भी कर रही है सेल्स भी कर रही है और अपनी ग्रोथ की चीज़ें हमे बढ़ती इनकी जा रही है अभी हाली में बंदन बैंक के साथ इस EMI सेवाओं के लिए एक हाथ मिलाया जो एक बैस्ट न्यूज है और एक न्यूज और निकल कर आई है कि इनफी बीम ने 59% की हिस्सेदारी पिरिमिड फिन्टैक कमपनी में 59% की हिस्सेदारी 25 क्रोल रुपे में हासिल कर ली है और कमपनी के अंदर आ गई है आज तेजी तो यह तेजी इसकी वैलू बल तेजी मुझे नहीं लगती सर क्योंकि जिस तरीके से यह कमपनी काम कर रही है इसकी वैलू काफी है और वो समय स आकर बताएगा जिस तरीके से कमपनी ने कहा था अपना राज्यसव में यह बड़ोत्री करेंगे इस चालुवित्य वर्स में यह कमपनी बताकर चल चुकी है अब पिरिमिड जो फिन्टैक कमपनी है सर यह आपको पता है पूंजी बजार यानि की कैपिटल मार्केट हो गय बैंकिंग हो गया रिण हो गया डिजिटल रिण हो गया यह अपने द्वारा इस तरीके से एक सेवा परदान करने वाली कमपनी है और इसका फाइदा उठाने के लिए इनफी भी अब इस कमपनी का जो अधिक ग्रेंड 49% करके बैड़ गया है वह कह रहा है कि पिरिमिड फि इस कमपनी के दुआरा भी निकालेगा तो कही न कहीं एक पोजिटिव संकेत इनफी भी में निकल कर आगी है और देखो सर यह रखने वाला शेर है मैं आपको फिर बता दूँ आगे जाकर कोई कमपनी में गिरावट हो जाए वो अलग-अलग चीजों से भी हो सकती है IREDA Indian Renewal Energy Development Agency जो अपने नाम से परदसीत है कि रे- रेनेवल अनरजी पर वर्क करता है यह एक ऐसी कमपनी है जो पूर्ण तिया रेनेवल अनरजी के छेतर में काम नहरे हैं और दूसरों की परियोजना रेनेवल अनरजी की हैं वित्येस थाइदा परदान करने वाली इकमप सीदा एक सोबे करीब मिलना और उसके बाद फिर ये नजरों में NSE यानि की नेशनल स्टॉक एक्सेंज की नजरों में आना अपनी और आकर सित कर गया क्योंकि आपको पता है कि इस तरीके से जब कुछ चीजें किसी शेर में बड़ी तेजी के साथ हो जाएं और वो लगातार शेर भाग रहा हो तो वो इस तरी से एकसेंजों की नजरों में आता है तो कहीं न कहीं उन्हों ने कंपनी किसी के ता 14 दिसमब्र फो पर एक बात में आपको बताओ ये कंपनी के शेर आज ंज गिरे है क्या आपको कल वाली वीडियों मेरी समझ में आई जब मैंने आपको कहा था कि तेजी की शीर रेस में आमें बैठना नहीं है और जो इसकी value अगर जिस वज़े से IPO आया था वहां तक के तो कई quarter बाद ये चीज़े उसके साथ अच्छी होंगी और ये जब कुछ अच्छी अच्छी चीज़े करेगा तो वो हमें तब पता लगे तब इसके अंदर अपना ज्यादा दिमाग लगाना है ये कली मैंने आपको वीडियो बना कर बता जिया था आज इसके अंदर लग गया lower circuit और वो lower circuit लगने के नतीजा है कि जब NSC ने इनसे company से पूछा कि क्या कारण है तेजी का तो company की तरब से जवाब आया कि उनको किसी भी तेजी के बारे में कोई सकार्तमक थो सबूत नहीं पता है तो साब सीधी बात है कि जब company के रहे कि क्यों तेजी आ रही हमें पता नहीं है तो इसके मतलब operator की चीज़े इसके अंदर होने वाली चीजों के साथ थी तो इसलिए कहता हूँ कभी भी तेजी के संकेतों के साथ किसी भी company के अंदर नहीं आना है वो चेक ऐसी company हो पर उसकी जांच कीजिए जब किसी भी चीजों में तेजी आती है तो ऐसे दिशा दीती यह लंबे समय का शेर है जो सरी अब लिस्टिंग हो आया ना तो कुछ न कुछ दमागे करने के लिए तो यह चीज़े हुई है वो दमागे यह तेजी वाले दमागे नहीं अपने वरक के साथ विस्तार करने वाले धमाकों के साथ वो चीज़े होती है और उस को आपको समझना पड़ता है कि कल की वीडियो मैं आपको बता दूँ घेराई से समझ लेना आपको खुद बाखुद दिख जाता कि यह जो शेर है हाली का शेर नहीं है कि लक्षे 2030 के साथ कदमों को मिलाने वाली चीज़ों के साथ इस कंपनी का निर्मान होगा है आई प्य तो इर्डा का इरादा कल ही मैंने आपको बता दिया था आज वो इरादा सफल हो गया और काफी लोग कहेंगे सरा सुझलों अनलजी भी तेजी के संकेतों में हैं तो वाकि होगा क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब भी कंपनी को कोई ओडर या कुछ नियु हो जाएगी तो उसके तहर यह शेर जो है रंग अपना दिखाएगा तो सुझलों ने दोनों एक्सेंजों को सुचित किया है कि उसको गुजरात के विंट प्रोजेक्ट के लिए करीब 100.8 मेगावाट का विंट प्रोजेक्ट के लिए एक ओडर मिल गया है यानि कि कंपनी के बास फिर से एक ओडर आया और उसकी तेजी आपको देखने को मिली है तो जब भी इस कंपनी के अंदर आपको सुनेरे अफसर दिखेंगे तो वो उस चीज के लिए होंगे जो नियू समय का शेर है और आज की तेजी इसकी आया ओर्डर मिलने की वजासे अभी कल मैंने आपको बताया था कि म्यूचल फंड वालों ने जब इसके अंदर से होल्डिंग लेना सुरू करा तो वहाँ पर नियूज आई कि म्यूचल फंड ने होल्डिंग ले ली इसने कर लिया तो खास कर SDFC म्यूचल फंड है उसने अपनी पूरे हिस्सेदारी और बाकी म्यूचल फंड जो कुछ है उन्होंने अपनी हिस्सेदारी को बेचा तो यह क्या चीज़ होई थी यह निगेटिव चीज़ होई थी सर समझो आज की जो तेजी सिरफ न्यूज बेस कल की जो गिरावट जो अभी हो रही है वो किसलिए कि किसी ने कंपणी के अंदर अपना हिस्सा लिया वो हम भी लेते हैं आप भी लेते हैं पर हमारे से जो बड़े बड़े निवेशक होते हैं उनके पास जादा पैसा होता इसलिए ज्यादा हिस्सेदारी लेकर उन शेरों में द्रोन के बाहरे आ जाते हैं और हम देखते कि हमारे से बड़े निवेशक ने कुछ कंपणी में शेर लिए तो वह तेजी वहां पर भी थी पर जब वह म्यूचल फंड वाले निकले तो क्या हुआ वहां गिरावाट यानि कि function के अंदर कोई खुराब काम नहीं हुआ है बातों को समझो आगि कंपणी के अंदर कुछ आता थो नहीं हुआ कि इनके को Commission कुछ लोगे कंपनी को कें से ओडर नहीं मिल रही हो वह अज़ी अग्रावाट नई मिली कि अप sas matches company के ओपर कुछ management में नीचे गिर गिया कुछ किसी चीज देखने को आपको मिली इन गिरावटों में नहीं मिली ना क्या मिली थी म्यूचल फंड वालों ने अपनी हिस्सेदारी को पेचा तो उनों खरीदा बेचा तो कभी भी बेच सकते हैं सर यह निगेटिव नहीं है पर हमारे सामने आ जाता है कि चीज निगेटिव है मैं आपको हारित पहलों समझाता हूँ चीज के बारे में पर वह आपको समझ में नहीं आता अगर गिरावटों हो रही है तो किस मकसद से हो रही है तो अंदर की तरफ ओडर हो गया कुछ भी चीज़े होगी तो वह एक्चुछ चीज होती है मैं आपको फिर बता रहा हूँ तो किसी के स्टेग लेने से और इस किसी के स्टेग बेचने से जो गिरावट और उचालाते हैं वो कमपनी की वेलू के हिसाब से नहीं होते है कमपनी की वेलू होती है अलग तरीकों से यह मैं आपको कहीं बार समझा चुका हूँ तो यह लंबे समय का शेर है 2025 2070 2030 step by step तो यह आपको समझना है तो सुझ लो ननर जी आज भी अच्छा कल भी अच्छा पर रखने वाली चीजे किसके साथ अच्छी है वो आपको समझना है और क्यूं शेयर गिरता है क्यूं शेयर भागता है उन मेथट को समझो हर एक कमपनी से आपको प्रॉफिट मिलेगा समय क्योंकि आज इसने अपने सोके आपड़े को पार कर लिया था और वो एक ऐसी चीज दिखा रहा था कि अब यह तो भाई रुके गाई नी शेयर नियूज आपको मैंने पहले बता चुका हूं कि कुछ सरकार कंपनियों से क्या अब उतरने का वक्त आ गया है यह आज की भी यह मैं आपको बता दो दो दिन पुरानी और जब कुछ चीज दो दिन पुरानी होती है उसके अंदर एक दो दिन उजाले आते हैं तो हम कहते है यह नियूज आई थी भाई लेकिन उसकी भी कुछ साइक्लोजी है आपको आगे जाकर सरकारी कंपनियों में गिरावट के आपको बता दो इसलिए सचेत रहना है आयरेफसी कोई भी शेर जो गवर्मेंट है या कोई सभी है पर उसका वजूद अच्छा है तो वह हाली के दिनों में गिरावाट उच्छाल से नहीं अच्छे होते वह लंबे समय के लिए बहुत बैतरीन होते है अभी तो वीप्रो क की बढ़ रहा है क्योंकि यहां पर भी काफी डवलोमेंट जो है आई टी के छेत्र में जैसे AI के छेत्र में आपको बताया था उन चीज़ों के साथ होते जारे और काफी दिनों से वीप्रो आपको कुछ भी चीजी तेजी नहीं दिखा रहे हैं कभी न कभी किसी का वक्त आ तो रखने वाला शेर होते हैं इसी तरीके से IRFC भी रखने वाला शेर है पर अब इसकी परते आपको election के माध्यम से देखनी चाहिए और जो न्यूज मैंने आपको सुरू में बता दी है पी, SU यानि सरसरकारी कंपनियों से क्या उतरने का वक्त आ गया है इस मैठड को जाता समझना है इनफी बीम ने पिरिमिट फिंटेक कंपनी का 99% का दिग्रेंड लोन को ग्रोथ करने के लिए डिजिटल रिन देने की सुईधा के लिए भी उसका फाइदा उठाएगी इनफी बीम अलग माध्यम से ग्रोथ की तरफ बढ़ रहा है आपको समझकर चलना पड़ेगा इर्डा का इरादा ये आज की गिरावट से खतम नहीं इसका इरादा तो कुछ गिरावटों के बाद फिर से सुड़ू होगा और अब इसकी एक्चुल वैल्लू जो है जो समझेगा वो इसकी मंसा अपने तरीकों से बनाएगा सुजलोन अनर्जी की तेजी आज की इसको ओर्डर मिलने की वजा से है और कुछ जो अलग हुए वह एक निगेटिव चीज है फिर भी इन दोनों इस्तितियों में आपको समझना है कंपनी की वैल्लू क्या है तो उस वैल्लू को जानिए हर एक चीज आपको प्रॉफिट दे कर जाएगे और अधिकतर जो मार्केट में तेजी के महौल बने हैं बस कोई हलका सा धक्का दे देगा ना तो अपने कदमों को भी समय समय पर समाल कर चलना है जो भी अपनी अनलाइस सरकारी शेरों की तरब करके बैटे हैं उसके अंदर आपको सचेत रहकर अपनी अविधी को और बैतरिन लंबे समय के लिए करना है क्योंकि हम हर एक महौल से जब तक नहीं गुजरेंगे कि गिरावाट उचाल मार्केट गिरना ये वो तब तक कि हमें कुछ भी इस महौल के बारे में समझ में नहीं आएगा और जो ढ़ल गया इस महौल के बारे में वो फैसा ही कमाएगा किसी की बहकी बहकी बातों में आना नहीं है किसी की एनलाइस को कभी भी गलत और अपनी को कभी भी सई सबको समझ कर एक जैसा और अपनी ग्रोथ हमें आगे की तरफ करनी है अपने बच्चों को जादा से जादा प्यार कीजिए क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किसमत पलटेंगे तो फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियों के साथ जब तक के लिए नमाश्का